कि नमस्कार मैं अनिल के सी अबाउट इंडिया चैनल में आपका श्वागत करता हूं अबाउट इंडिया चैनल का वास्ति कुद्देश भारत की संस्कृति और भारत के विराशत से यह आज की युवापेड़ी को परिचय कराना है और इसके अंतरगत हम लोग कई जैसर रिंखलाओं को ले कर आ रहे हैं और इसमें से आज जो हम लोग एक सविंखला लेकर आए हैं वह स्थापत्रे से जुड़ी हुई है यानि और इस अर्कितेक्ट्चर का नाम है चांद की बावडी कई लोगों ने नाम सुना होगा और कई लोगों बिल्कुल भी नाम नहीं सुना होगा कि ये क्या है चांद की बावडी आईए हम लोग इसी को जानने का प्रयास करें कि चांद की बावडी वह क्या है तो देखिए ये जो चांद की बावडी है तो पहले समझें कि बावडी कहां है ये तो राजस्थान के दौसा जिले में एक आभा नेरी नामक गाओ है जो आभा नेरी का प्राचीन नाम जह है वो क्या है आभा नगरी उसी आभा नगरी का अपभरंसित रूप आज जह है वो हमें मिलता है आभा नेरी के रूप में और आभा नगरी का अर्थात था चमकदार नगर यानि कभी यह नगर के रूप में था और चमकदार जह हुआ करता था जो आज आभा नेरी के यहीं पर एक बावडी या बावली इस्थित है अब यह बावडी का जो तात्पर है वो एक ऐसे कुए से है जो दरसल सीड़ीधार होती है सामानेता जो कुए होता है वो सीधा होता है लेकिन ऐसा सीधा कुए नहीं बलकि सीड़ीधार कुए सीधिदार कुएं होता है, उसी को जो हम लोगब बावली करते और यह कई मंजिलों में जो होता है, आई यह हम लोगगई इसको देखने का प्रियाथ करें, देखिए यह कुएं है अब यहाँ पानी है और यहाँ यह सीधिदार कुएं है तो ये जो पिक्चर है ये दरसल चांद की बावडी का है तो ऐसी बावडियां कई जगह पर है जैसे दिल्ली में अग्रसेन की बावडी जिसकी पीके फिल्म में सूटिंग हुई थी इसी प्रकार जहे वो गुजरात के पाटन में रानी का बाव जो आपके जहे सो रुपे का नोट अगर जहेवा देखिएगा जो आज की करेंसी है न्यू करेंसी उसमें पीछे में रानी का बाव जहेवा का चित्र चपा हुआ है वह भी जहे एक बावडी है तो वो भी एक बा बावडी का यह दूसरा ही में अब दिखें कि यह कितना डीप है किक है अलग-अलग मझिल है एक मंझिल दो मंझिल, तीन मंझिल, चार मंझिल, पांच, मंझिल, छे मंझिल यहीं दिखना है साथ, आठ, नौ, दस इस प्रकार से और इसके भी नीचे यही बावडी का कुमा है जिसमें पानी है चांद की बावडी अब देखे तरसल यह जो बावडी है इस बावडी का निर्मान राजा मिहर भोज ने करवाया था राजा मिहर भोज जैवा कहा के है तो यह इने चांद के नाम से जैवा जाना गया और यह जैवा नौवी शदी के शाशक है यानि आज से अगर जैवा हम लोग गरना करें तो आज से जैवा लगवग 1200 साल पहले और 1200 साल पहले जैवा तो यह बावडी जैवा क्या है तेरह मंजिल इमारत के रूप में है और लगवग इसमें 100 फिट गहरा है तसा 1300 सीड़ियां बनी हुई है इसमें यहां पर यह जो सीड़ियां है ऐसी एक दो तीन चार पांच छे साथ आट नो दस ग्यार यह तेरह सो सीड़ियां बनी हुई है पूरे चारो तरफ यह टोटल और कि कि राजस्थान में इस्तित है बावजूद इसके कभी नहीं सुखता है तो दरसल उसके निकट के छितर से एक वान गंगा नाम की नदी जहेवा बहा करती थी अब आज जहेवा यह सूखी हुई नदी के रूप में केवल नदी घाटी के रूप में है लेकिन कभी जहेवा यह नदी हुआ करती थी तो माननेता है कि यह जो नदी है इस नदी से ही इंटर कनेक्टेट था जहेवा नीशे का भाग यानि नदी की तलहटी से जहेवा इंटर कनेक्टेट था जिससे यहां का पानी नहीं सूखता था आज तक तो नहीं सूखा है अभी भी नहीं सूखा ह अब ये चांद की बावडी, जिसमें जल हम देख रहे हैं और ये नहीं सुखा है, ठीक है? ये भी चांद की बावडी का ही अलग-अलग एंगल से लिया गया चित्र है, अब देखे, इस बावडी के एक दिशा में तीन मंजिलों की आकरती बनी हुए, एक दिशा में, तीन मं मंजिल की जहिए का एक महल बना हुआ है, और कहा जाता है कि राजा इसका परियोग गर्मी से बचने के लिए करते हैं, यानि राजस्तान के छेत में बहुत गर्मी पढ़ती थी, तो राजा इसी महल में आकर कुछ देर के लिए विश्राम करते थे, या कुछ दिनों के बदीखे से मिल यह इसके शूर्द पर我說 यह दूसरी मंजिलियरende तीसरी मंजिल मंजिल इमारत कहँए पर यह आ बिसके किनि कुए है यह गनेश भगवान की परतिमा उकेरी हुई है यह अगर हम लोग इस से देखने का प्रयास करें पूरे व्यू में तो उसको भी दिखाया जा सकता है यहां पर यह पर इस जागह पर यह तीन मंजिल तीन मंजिल के निछले हिस्से में यहंda पर परतिमा ढबनी हुए है महिसासुर मर्दनी की और भगवान गनेश की. यह पुरा तात्व एक साथ छै. इस से एक बात पता चलती है कि इस छेत्र में दुरगा, यानि मा दुरगा जो है कि जो आज पूजा होती है वो महिसासुर मर्दनी के रूप में आज से 1200 साल पहले से परिशित है. प्रचलित है और जहेवा साथ साथ जहेवा भगवान गनेश की भी जहेवा पूजा यहां हो रही है 1200 साल पहले से. इसके बाद देखिए मंदिर के चारो तरफ इस्तंब नुमा जहेवा बना हुआ है और इसस्तंब जहेवा में कलाकृतिया जहेवा भी रखी हुई है. अब देखिए इस मंदिर के कहा जाता है चारो और वरगा कार अस्तंब जहेवा नुमा आकरती है और उसमें पत्थरों की उच्छ कोटी की कला जहेवा बनी हुई है. यहाँ पर ये तो चर्चा मिलती है तेहास में कि राजा मिहर भोज ने बनवाया था लेकिन एक चर्चा ये भी मिलती है कि ये इसका किवंदती कहती है कि ये भूतों प्रेतों के द्वारा इस बावडी का निर्मान एक रात में कर दिया गया. तो दरसल भूत प्रेत की कथा इस छेत्र में काफी प्रचलित होती है. भूत प्रेत पे विश्वास, उसकी आस्था, ये सब चीजे जहेवा काफी प्रचलित है इस पूरे आसपास के छेत्र में. पूरे के पूरे राजस्थान के दोशा, अलवर, करॉली, भरतपूर, ये स में कोई सत्यता की बात नहीं है किवंदती है तो मैंने सोचा परीशय भी करा दूँ आप लोगों को अब देखिए इस बावडी के निकठी जह वा दरसल हर्शद माता का जह वा एक मंदिर है और हर्शद माता का मंदिर का मतलब है हर्श या उल्लास की देवी तो यह हर्श और सथ निर्मान करवाया था तो यह बढना का मंदिर मतल द्हाए हर्श और हर्श माता का मंदिर जो आज छोटे रूप में दिख रहा है लेकिन ऐसा नहीं देवी देवताओं और ऐसा कहा जाता है कि 1021 से 1026 के बीच महमूद गजनवी ने जब आकर्मन किया था तो इस मंदिर को विद्धुवन्स कर दिया तोड़ दिया पूरे मंदिर को खंडित-खंडित कर दिया और इसके बाद वहां पर मूर्ती पूजा जैवा बीच-बीच में होती रही कभी मंदिर बंद रहा फिर मूर्ती दुबारा इस्थापित होई फिर मंदिर बंद रहो गया तो इस प्रकार से जा चलती रही यहां पर आज भी पूजा होती है लेकिन इसके पहले मानता यह है माना जाता है कि उने 168 तक में 1968 में जो यहां इस शेत के पुराने लोग हैं वो बताते हैं उने 168 तक इस मंदिर में हर्षद माता का 6 फीट मूचा जह है वो एक मूर्ती थी जो नीलम पत्थर से बनी हुई थी यानि नीलम पत्थर जो एक अपने आप में कीमती पत्थर होती है उस नीलम पत्थर से बनी हुई थी जह है वो यह या जो आज यहां मौजूद नहीं है क्योंकि यह चोरी हो गई यानि 1968 में चोरी हो गई अब देखे मैंने कहा कि इसके स्तंब पर कलाकिर्तियां इसके स्तंब पर अलग अलग प्रकार की कलाकिर्तियां उकेरी हुई है इसके बाद आज देखे इसके चारों तरब मैंने कहा कि देवी देवताओं को जहिए वाच करनी थे हैं और जब इसके ऊपर आकरमन किया गया था विद्धन्स के लिए तो देखे Himself के जैवा की दौर्ण की अब चीजे को हमें देखने को मिलती है अब देखें ये कलाकर्ती जहवह एक ही पत्थर है उसी पत्थर के अंदर लोटस को जहवह बना दिया गया है ये अपने आप में कलाकारी का अद्वत नमुना कहा जाता है यह देखें यहाँ पे भी देवी देवता की प्रतिमा जहवह है जो मंदिर के नीचले हिस्से में जैवा दिखाई दे रही है यहां भी देवी देवता की प्रतिमा है लेकिन फिर से चेहरा जैवा देखे तोड़ दिया गया है पूरा चेहरा जैवा विद्धुनसित कर दिया गया है हाथ तोड़ दिया गया है सारे हाथ तोड़ दिये गए है तो यह जो आक्रमन कारी थे उन आक्रमन कारियों ने इस प्रकार का प्रियोग करके सारा तोड़ दिया और यह कलाकारी हरसद माता मंदिर के चारों तरफ हर मंदिर के हर कौर्णर हर कौर्णर ही डेकोरेटेड है और हर कौर्णर का जो हम लोगों को देखने को मिलता है तो चांद की बावड़ी तथा हर्षद माता मंदिर के बारे में हम लोग शंशिप्त जानकारी जहवा यहीं रखते हैं तब तक के लिए मैं अनिल केसी आपका धन्यवाद करता हूं जय हिंद जघ्य करते हैं जढ ऐसे करते हैं